जब हम घर पे थे तो एक एक करके पार्सल्स आ रहे थे और जैसे ही हम घर से दो दिन के लिए दूर गए तो पार्सल्स की पूरी की पूरी बौछार ही हो गई। डब्बों को देख के ऐसा लग रहा था कि मेरे सारे के सारे पार्सल्स आ चुके हैं, बट अभी भी कुछ बाकी है और मुझे कोई आइडिया नहीं है इसमें से कौन सा कौन सा आया है। तो मैं इतनी एक्साइटेड थी ना जब इन डब्बों को देख के मैं जैसे ही घर आके पहुँची थी तुरंत फटाफट से मैं इनको अनबॉक्स करने बैठ चुकी थी। और सबसे पहले जो निकला ये एक लाइट है और मुझे लग रहा था कि ये शूज़ है, बट ये निकला था लाइट सबसे पहले। मैं ये लाइट जो है आपको बाद में दिखा दूँगी ये किस तरह की लाइट है। उसके बाद हम नेक्स्ट अनबॉक्स कर रहे हैं तो इसमें से निकला Nawaf के कपड़े और जो है काफ़ी अच्छा लग रहा था कपड़ा। मैंने सोचा था कि उतना अच्छा होगा नहीं, बट ये काफ़ी अच्छा है और मैं इसको पहना भी दी, पहना के भी इसकी वीडियोस ली हूँ, तो मैं यहाँ पे डाल नहीं पा रही इतना। और जो है नेक्स्ट अब इसको देख रहे हैं, इस पर ना Nuha के कपड़े हैं और Nuha का मैंने जो लिया था ये पहले से अनबॉक्स कर आ चुकी थी मेरी अम्मी और देखने के बाद मुझे रिव्यू दी थी उनके, उनको पसंद नहीं आया था, तो मुझे लगा था कि शायद इस पर कुछ गड़बड़ है। तो मैंने जैसे देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे गड़बड़ नहीं लगा। और सुन के मैं, मैं जब घर पे नहीं थी ना तो मुझे ऐसा लगा था कि शायद मुझे उनसे रिटर्न करना पड़ेगा क्योंकि मेरे घर में किसी को वो कपड़े पसंद नहीं आए थे। उसके बाद आए थे मेरे ना दो नाइट सूट जो कि कॉम्बो में था, तो मैंने ले लिए थे ये। और इसका भी क्वालिटी बहुत ही अच्छा था, सब कुछ अच्छा था, प्राइस वगैरह सब एकदम से बहुत ही सही था। तो ये है इसके जो है एक नीचे का बॉटम वेयर एंड ये है उसका टॉप। मैं एक खोल के दिखाती हूँ, बाकी जो है वो सेम टू सेम है उसी तरह का, बस उसका कलर अलग है एंड डिज़ाइन अलग है, बाकी सब कुछ एक ही है। और कपड़ा का क्वालिटी शायद पॉलिस्टर में है ये, और फिर भी ठीक ही है, पहनने में उतना ख़राब नहीं लग रहा है, पर गर्मी में शायद थोड़ा सा लगेगा, बट ठंड के टाइम पे ठीक है। और मैंने लिया है ठंड के लिए ही, क्योंकि अब आ जाएगी ठंड तो फिर चलेगा आराम से। उसके बाद ये जो डब्बा निकला इसमें से था Nawaf का शूज़। Nawaf इसको देख के इतना ज़्यादा खुश हुआ कि क्या ही बोलूँ, एकदम से वो खुश, क्योंकि वो बहुत दिन से अपने शूज़ का वेट कर रहा था। तो जैसे ही आया वैसे ही उसने पहनना शुरू कर दिया, तो मैंने फिर उनको पह, उसको पहना के दिया और वो पहन के तुरंत ही वहाँ से भाग गया, क्योंकि वो शूज़ के लिए बहुत दिन से वेट कर रहा था। और जब जब मेरा पार्सल्स आ रहा था ना, वो हर टाइम रोना रोता था कि मेरा शूज़, मेरा शूज़। तो फाइनली उसका शूज़ आ चुका और वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया शूज़ लेके। उसके बाद नेक्स्ट जो है ये मैं अनबॉक्स करी, ये एक पिलो टाइप का है। तो ये एक है बुक, जो कि हम नॉर्मली अगर बुक्स खरीदते ना बच्चों का तो क्या करता है वो सारा फाड़ फोड़ के फेंक देता है। तो ये था एक ऐसा जिसमें ये कपड़ों का बना हुआ है, तो ये बिल्कुल भी फटेगा नहीं, बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये। और सही है, इससे वो उसका सोने का भी हो जाएगा, खेलने का भी हो जाएगा, पढ़ाई का भी हो जाएगा, तो बहुत अच्छा लगा मुझे। और लास्ट ये है एक, ये है मेरी एक कुर्ती जो कि बहुत ही सस्ती है, बहुत ही अच्छी है। मुझे ऐसा लग रहा था इतना सस्ता में मुझे इतना अच्छा नहीं मिलेगा, बट ये बहुत ही अच्छा है। ये है तीन सौ में और मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये, और इसको मैं पहन के नेक्स्ट वीडियो पे दिखाऊंगी। सो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।